कई दिनों से जो यूपी के प्रवासी मजदूर अलग-अलग प्रदेशों में फसे हुए हैं, उनसे मैं बात कर रहे हैं। मैंने राजस्थान में, दिली में, सूरत में, इंदौर में, भोपाल में, मुंबई और अन्य प्रदेशों में फसे हुए लोगों से बात की। उनकी सबसे बड़ी समस्या क्या है। मजदूरी करने के लिए ये लोग बड़े-बड़े शहरों में गए। लोगडाउन हुआ, मजदूरी बंद हो गया। आगे चलते चलते राशन भी खतम हो गया। अब 6-6 लोग, 8-8 लोग एक कमरे में बंद हैं। बाहर निकल नहीं पा रहे हैं। राशन मिल नहीं रहा है। बहुत ही घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं और किसी भी तरह से घर जाना चाहते हैं। और हम इनको जोशी ठहरा नहीं सकते कि आप घर जाना चाहते हैं। हम और आप भी तो अपने परिवारों के साथ रहना चाहते हैं हमें इनकी समस्या को हल करने का तरीका ढूनना चाहिए विस सब की जिम्मेदारी है मेरी है, आपकी है, हर सरकार की है यूपी के एक-एक मजदूर की जिम्मेदारी चाहिए वो कहीं भी हो, किसी भी प्रदेश में हो, किसी भी देश में हो वो यूपी की सरकार की है तो हम उनको ऐसे नहीं छूड़ सकते हैं मैं यूपी सरकार को बधाई देना चाहते हैं कि कोटा से आप छात्रों को घर वापिस ले आए लेकिन ये मजदूर भी तो आपके है, ये भी तो हमारे है इनके भी परिवार तरस्थ है, परिशान है, इनके पास खाने को नहीं है और हम घर नहीं ला पा रहे हैं तो मैं आगरे करती हूँ कि कम से कम एक हेल्प लाइन, कम से कम हजार लोगों का कंट्रोल रूम हो जिससे ये लोग आप तक अपनी समस्याइं पहुचा पाएं तो आप अलग-अलग प्रदेशों में दूसरी सरकारों से इनके लिए मदद खरवा पाएं दूसरी बात, कि किसी ना किसी तरह से तो हमें इनकी समस्या को हल करनी की कोशिश करनी पड़ेगी एक ऐसा प्लान बनाया जाएं ताकि ये लोग अपने जिले में वापस आ सके देखिए हम इनको इस तरह नहीं जोड़ सकते मेरा अपील है अरदेश वासी से, यूपी की सरकार से कि हम इनकी मदद करें